Hello Digi lessons from the house of Navankur में आप सभी बच्चों का स्वागत है। कक्षा छः, विषय विज्ञान, अध्याय दस। गति एवं दूरियों का मापन। बच्चों, इस पाठ में गति एवं दूरियों का मापन, इन शब्दों पर चर्चा करेंगे। जैसे पहला है, पहला शब्द है गति। गति को जैसे हम समझें, स्थान परिवर्तन करना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। जैसे साधारण शब्दों में समझें, मैं अपना उदाहरण देके कहता हूँ कि मैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता हूँ, तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति करना या स्थान परिवर्तित करना, या एक तरह से और समझें गमन करना। जैसे मैंने बोला कि मैंने हाँ यानी एक स्थान से गेंद को धक्का मारा, तो जो प्रारंभिक स्थिति थी वह धक्का यानी गति ग्रहण करके कुछ स्थान तक चली, तो जो वह चली तो उसको हम गेंद की गति कहेंगे। इसी तरह से दूसरा शब्द है दूरियाँ। दूरियाँ शब्द को आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि दूरियाँ शब्द होता क्या है। जैसे मैं आपको बताऊँ, दो बिंदु हैं, उन दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापना। जैसे मैंने कहा कि मैं अपने घर से स्कूल तक जाता हूँ, या आप स्वयं का मान लें कि आप घर से स्कूल की ओर निकले तो आपके घर और स्कूल के बीच में जितनी भी दूरी होती है उसको आप मीटर में ज्ञात करें, किलोमीटर में ज्ञात करें, सेंटीमीटर में ज्ञात करें, तो यह जो दूरी है वह दो बिंदुओं के बीच की दूरी को हम एक निश्चित पैमाने के द्वारा माप लेते हैं, इसे दूरी कह सकते हैं। अब अगला शब्द है मापन।
ध्यान दें आप, मापन। मापन यानी जैसे मैंने बोला कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी को आप मापें। आपके मापने के लिए सेंटीमीटर है, इंच है, मीटर है, किलोमीटर है। तो इस तरह से हम दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापते हैं तो वह मापन कहलाता है। अब हम यातायात की कहानी कहें। काफ़ी पुराने ज़माने की बात है जब मनुष्य पैदल चलता था और जो वज़न है उसको अपने पीठ पर लाद कर चलता था। फिर परिवर्तन हुआ, बांसों को काटकर लुगदी बनाकर उसका नाव बनाकर मनुष्य नदियों में नाव बनाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता था। फिर पहिए का आविष्कार हुआ। बच्चों, पहिया यानी विज्ञान। जैसे कुम्हार के यहाँ चाक होता है जिससे वह तरह तरह के मिट्टी के बर्तन बनाता है। साइकिल का पहिया हो गया या किसी अन्य वाहन का पहिया हो गया, सही मायने में पहिया यानी विज्ञान का उद्गम है। अब पहिए की बात करें तो पहिए के स्थान पर जैसे बस हुआ, कार हुआ, मोटरसाइकिल हुआ, रेलगाड़ी के पहिए हुए, ये कई तरह के सामान या आने जाने के लिए सुविधाएँ विज्ञान ने हमें प्रदान की। उसके बाद हवाई जहाज़, पानी के जहाज़, स्टीमर, इस तरह के साधन प्राप्त हुए जिसके लिए आना जाना व्यक्ति के लिए सुगम हो गया, सरल हो गया। वह आसानी से जाने लगा, आने लगा। फिर और परिवर्तन हुआ तो विद्युत के रेलगाड़ियाँ बनी, एकल रेल बने, पराध्वनिक सुपरसोनिक वायुयान बने तथा हम पृथ्वी से होकर अंतरिक्ष तक पहुँच गए। यानी विज्ञान ने इतनी तरक्की की कि वह अपने पृथ्वी को छोड़कर अन्य ग्रहों के ज़मीन पर भी पैर रखने लगा। इसका सबसे अच्छा उदाहरण हमारे पृथ्वी के जो अंतरिक्ष यात्री थे, उन्होंने चंद्रमा में चलकर देखा और दुनिया को दिखाया। अब बच्चों, हम मापन की विधियाँ, पुराने ज़माने में कई मापन की विधियाँ होती थी, लेकिन वह प्रमाणिक नहीं हुआ करती थी। उनके द्वारा मापने पर कई तरह की भ्रांतियाँ मन में हुआ करती थी। हाथ से मापन, बालिस्त से मापन, उंगलियों से मापन, कदम से मापन या डोरी से मापन, यह इनके द्वारा मापी गई वस्तुओं में प्रमाणिकता नहीं होती थी, यानी ये पूर्णतः सत्य हैं, इसको हम नहीं कह सकते थे कि ये पूर्णतः सत्य हैं। क्योंकि मान लीजिए कि मेरे कदम से एक कमरे की लंबाई चौड़ाई मापी गई, अब मेरे कदम की लंबाई चौड़ाई अलग है और किसी दूसरे व्यक्ति के साथ यानी वही वही चौड़ाई और लंबाई मापें तो उसके पैरों की जो लंबाई होती है उसमें अंतर हो हो सकता है। जब इस तरह का अंतर हो सकता है तो यह मापन पूर्णतः सत्य नहीं हो सकती है। हमारे हाथों के द्वारा हम जो मापते हैं तो वह भी हम मेरे द्वारा मापा गया या अन्य के द्वारा मापा गया मापन दोनों में अंतर रहता है। जब अंतर रहता है तो यह मापन भ्रमित पैदा करता है, इसलिए इस मापन को हम विज्ञान की दृष्टि से सत्य नहीं मान सकते। जैसे मैं आपको उदाहरण दूं कि यहाँ पे यह व्यक्ति गिल्ली गिल्ली और गिल्ली के डंडे के द्वारा मापन का कार्य कर रहा है। ये इसने गिल्ली से और उसके डंडे की सहायता से मापन का कार्य किया और उस पर निशान लगा दिए। फिर काफ़ी समय गुजर गया, पता पड़ा कि इस डेस्क या इस टेबल पे जो निशान लगाए गए थे मापन के, वह मिट गए और जो गिल्ली डंडी थी वह भी कहीं पे गुम हो गई। अब फिर इसको मापने के लिए हम गिल्ली और डंडे का उपयोग करते हैं। लेकिन अब ये गिल्ली डंडा नया है। जब हम इसको मापते हैं तो हम मापने के दौरान हमें ये अंतर दिखाई देता है। यहाँ पे देखें, पूर्व में जो गिल्ली डंडे से मापा गया मापन और बाद में जो गिल्ली डंडे के द्वारा मापा गया मापन, वह अंतर दिखाई देता है। तो इस तरह के मापन को हम सत्य नहीं माप सकते क्योंकि इसमें अंतर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह के मापन को विज्ञान की दृष्टि से सत्य नहीं मापा जा सकता या माना जा सकता, क्योंकि यह भ्रमित भ्रम पैदा करता है। इसी तरह से बाद में डोरियों से मापने का कार्य किया गया। डोरी को लिया, एक छोटी डोरी लें और इस पर दो चिन्ह लगाए गए, यानी डोरी ली गई और उस पर दो चिन्ह लगाए गए। यह डोरी की एक लंबाई होगी, वे डेस्क की चौड़ाई डोरी के लंबाई के पदों में माप सकते हैं। वे इस डोरी का माप डोरी की लंबाई से कम दूरियों को मापने में किस प्रकार कर सकते हैं, हम देखें। वे डोरियों को मोड़कर डोरी की लंबाई का एक बटे दो यानी आधा, फिर एक बटे चार यानी चौथाई तथा फिर आठवां भाग एक बटे आठ कर सकते हैं। और इन इन स्थानों पे जैसे आधा किया तो हमने गिठान लगा दी, एक बटे चार किया तो हमने गिठान लगा दी और एक बटे आठ किया तो हमने गिठान लगा दिया और इसके द्वारा हमने मापने का कार्य किया। ये सत्य कुछ हद तक होता था, लेकिन पूर्णतः यह भी सत्य नहीं पाया गया। इसी तरह से यह बालक डोरी की सहायता से टेबल या डेस्क को मापने का कार्य कर रहा है। अब जैसे ये मापन हुए, उसके पश्चात हमने देखा कि चौड़ाई और लंबाई को मापने के सभी देशों में अलग-अलग पैमाने हुए। जैसे भारत में कदम के द्वारा, पैरों की लंबाई के द्वारा, हाथ के द्वारा, जैसे कोहनी से उंगली तक की लंबाई के से नापते थे, फिर एक बित्ता या बालिस्त से नापते थे, फिर उंगलियों से नापते थे, फिर डोरियों से मापते थे। जैसे यहाँ पे एक बित्ता या हम कहें बालिस्त के द्वारा यह एक टेबल के चेयर की लंबाई चौड़ाई को मापते हैं। इन सभी मापों को विज्ञान की दृष्टि से सत्य नहीं पाया गया, क्योंकि इन सभी मापों में कहीं ना कहीं अंतर पाया गया। जैसे मैंने अपने बालिस्त से मापा, यह एक माप हो गया। फिर किसी दूसरे व्यक्ति ने बालिस्त से मापा तो मेरे बालिस्त और सामने वाले व्यक्ति के बालिस्त में अंतर होने के कारण वह माप सत्य नहीं हो सकता। इसी तरह से मापन की ये प्रक्रियाएँ पुराने ज़माने में सत्य नहीं पाई गई। मापन का अर्थ किसी अज्ञात राशि की उसी प्रकार की कुछ अज्ञात राशि से तुलना करना है। इस ज्ञात निश्चित राशि को मात्रक कहते हैं। जब हम मापन की बात करते हैं तो मापन के अनुसार मापन का अर्थ किसी ज्ञा अज्ञात राशि की उसी प्रकार की कुछ ज्ञात राशि से तुलना करना है। इस ज्ञात निश्चित राशि को मात्रक कहते हैं। तो मापन की विधियाँ जैसे जैसे आदमी मापता गया, उनमें सत्यता नहीं पाई गई। प्राचीन काल में जैसे मैंने बोला कि पैर की लंबाई, अंगुली की चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी, इन सभी मा, मापों का मात्रक के रूप में सामान्यतः प्रयोग किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने अवश्य ही लंबाई के बहुत अच्छे पैमाने का उपयोग किया होगा, क्योंकि यह खुदाई में प्राप्त परिशुद्ध ज्यामिति रचनाओं को देखने से प्रमाणित होता है। जैसे मैंने बोला कि कोहनी से उंगली तक की मापन के लिए इसका भी प्रयोग किया गया हाथ का। संसार के विभिन्न भागों में लोग लंबाई के मात्रक के रूप में फुट का उपयोग करते थे। अलग अलग क्षेत्रों में फुट फुट की लंबाई थोड़ी भिन्न होती थी, यानी फुट का उपयोग कर रहे हैं, लेकिन उन फुट के लंबाइयों में भी अंतर होता था।
लोग एक गज कपड़ा फैली वहाँ के सिरे से अपने ठोड़ी तक मापते थे। रोमवासी अपने पग अथवा कदमों से लंबाई मापते थे। लेकिन अंततः इन लंबाइयों में भ्रम पैदा करने की स्थिति थी, इसलिए सभी वैज्ञानिकों ने निर्णय लिया एक निश्चित पैमा, पैमाना बनाने के लिए। वर्ष 1790 में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की, जिसे मीट्री पद्धति कहते हैं। अंततः जब सभी देशों में मापन की जो स्थितियाँ थी वो भ्रमित करती थी, तो अंत में 1790 में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की, जिसे मीट्री पद्धति कहते हैं। मीट्री पद्धति एक समानता के लिए संसार के वैज्ञानिकों ने मापन के मानक मात्राओं के एक सेट को स्वीकार कर लिया। आजकल जिस मात्रा प्रणाली का उपयोग हो रहा है उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली कहते हैं। इस विधि से अब मापन की प्रक्रिया मापते हैं और जिसमें आप चाहे देश के विभिन्न क्षेत्रों में पहुँच जाएँ या विश्व के किसी भी क्षेत्र में पहुँच जाएँ, तो आपके मापने का तरीका अंतर्राष्ट्रीय पद्धति से कहीं पे भी अंतर नहीं आता। इसे एसआई मात्रक मीटर भी कहते हैं। जैसे मात्रक के निश्चित पैमाने दिए गए, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर और एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर। इसी तरह से एक लीटर में हज़ार मिलीलीटर। इस तरह के निश्चित पैमाने तय किए गए और इसके द्वारा मापने पर हमारा पैमाना चाहे कहीं पे भी पहुँचे, वह पैमाना सत्य पाया गया। ये पैमाना देखें, ये मीटर स्केल है, इसके द्वारा मापने पर कहीं पे भी असत्य नहीं होता और किसी भी स्थिति में आपके पैमाने या मीटर से मापने पर आपके पैमाने सत्य पाए गए।
पैमाना मापते समय हमारे आँखों की स्थिति सही होना चाहिए। जब हम पैमाना देखते हैं तो हमारे आँखों के स्थिति में थोड़ा परिवर्तन होने से पैमाना हो सकता थोड़ा बहुत अंतर आ जाए, लेकिन हमारी आँखों की स्थिति को सही रखना और सही तरह से पैमाना लेना ये एक कारण हो सकता है। तो इस तरह से हमने देखा कि पैमाना या मापन की प्रक्रिया जो पुराने ज़माने में होती थी, वहाँ पे किसी न किसी तरह से त्रुटियाँ होती थीं, अंतर आते थे लंबाइयों में, लेकिन जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति बन गई तो उसके द्वारा जो भी हम मापें वह हमेशा सत्य ही पाया गया। इसी तरह से अब गति के प्रकार को समझें। गति के प्रकार में पहला है सरल रेखीय गति। आप सरल रेखीय गति से आसानी से समझ रहे होंगे कि सरल रेखीय गति क्या हो सकती है। ये देखें, सरल रेखीय गति। सरल रेखीय गति में पहला है यानी गति के प्रकार में पहला है सरल रेखीय गति। गति के प्रकार में पहला है सरल रेखीय गति। सरल रेखीय का अर्थ होता है कि एक सीधी रेखा में गमन करना, एक सीधी रेखा में चलना, जैसे एरोप्लेन का चलना, कार का चलना, बस का चलना, ट्रेन का चलना। यदि हम ऊपर से एक गेंद को छोड़ते हैं तो वह एक सीधी रेखा में गिरती हुई नीचे ज़मीन पर आती है। तो यह भी एक सीधी यानी सरल रेखीय गति होगी। यहाँ पे देखें, कार, बस और ये एक रोड पर, एक सड़क पर चल रहे हैं तो इनमें सरल रेखीय गति प्रदर्शित होती है। ये सैनिक कतारबद्ध जब परेड करते हैं तो सरल रेखीय गति करते हैं, तो इस तरह की गति को सरल रेखीय गति कहते हैं। सरल रेखीय गति यानी सीधी रेखा में चलना। अब आता है वर्तुल गति। वर्तुल गति साधारण सा अर्थ निकलता है, वर्तुल यानी गोल।
गोल यानी वृत्तीय। वृत्तीय गति जहाँ पे होती है उसे वर्तुल गति कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखें, वर्तुल गति के उदाहरण हैं। ये रहट की गति वर्तुल गति है, यह पंखे की गति या ये जो दिशा सूचक है यह भी वृत्तीय गति या वर्तुल गति या गोलीय गति करता है। तो इस तरह की गति को वर्तुल गति करते हैं, जो गोल चक्कर सा लगाते हैं। जैसे पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है या पृथ्वी अपने धुरी पर घूमती है, तो इसे क्या कहेंगे? वर्तुल गति कहेंगे। अब आता है आवृत्ति गति। आवृत्ति गति आप बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। ऐसी गति जो दोहराती है, ऐसी गति जो दोहराती है। जैसे मैं आपको बताऊं कि झूले पे जब आप झूलते हो तो हर बार झूलने में आप झूलने की प्रक्रिया में आप दोहराते हो। आप एक बार आगे आते हो, फिर पीछे जाते हो, फिर आगे आते हो, फिर पीछे जाते हो। यह प्रक्रिया आपकी चलती है और आप इसको बार-बार दोहराने का काम करते हो। तो इस तरह से झूला झूलना आवृत्ति गति का एक उदाहरण है। इसी तरह से घंटी का बजना, आप घंटी को बजाते हैं तो घंटी को बजाते समय बार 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 वह आवाज़ आपको दोहराती है। जैसे तबले पे आप थाप ताली मारते हो या थाप लगाते हो तो बार बार जब वही क्रिया बार बार करते हो तो यह भी एक आवृत्ति गति होती है। आपने देखा होगा सुई की घ जो सुई के यानी जो घड़ी होते हैं, घड़ी के जो कांटे होते हैं वह बार बार दोहराते हैं, चाहे वह घंटे का कांटा हो चाहे वह मिनट का कांटा हो, वह बार बार उस स्थिति को दोहराते हैं। तो इस तरह की गति को आवृत्ति गति कहते हैं। बच्चों, मैंने ये पाठ आपको समझाया। आप सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद।